पुलीस को औरड़ी पावर है तो आतंगवादी आएगा कोई बम रखेगा तो क्या जा करके और ले करके आएगा मेजिस्टेट से तब जाके गिरफ्तार करेगा करवाई करेगी पुलीस गोली मारेगी नीता देवी का बाल खीच के सारी खोल करके घसीट करके जो ले जाने का काम किया गया आज का दिन जो है काला दिन के रूपे तेश की जंता ज्याद करेगी जिसमीजी अब आगे की रहनीती क्या होगी पुलीस संगर्श होगा आप लोग भागिदार बनिए आज बिहार विधान सभा के करवाही के दोरान थोड़ा साही रोजा एक काला कानून पे देश किया गया जिसके विरोध में आज हम सब लोग खड़े थे और बिहार के ही नहीं देश के तिहास में ऐसा होगा कि सदन के अंदर पुलीस को बुलाया गया एस पी खुद वहां अपस्तित रहे है डीम ने खुद विधायकों को जो लोग तंतर का मंदिर है विधायकों को घसीट घसीट के जो पीटने का काम किया गया बाहर निकालने का काम किया गया हमारी पूर्व मंत्री जो महिला अती पिछरा समाच से जो आती है उन नीता देवी का बाल खीच के सारी खोल करके घसीट करके जो लए जाने का काम किया गया आज का दिन जो है काला दिन के रूपे तेश की जंता याद करेगी विधायक जो है लगबग तीन लाक लोग उनको चुनने का काम करते हैं आप सबलेगों ने वो फुटिज देखा होगा जहां एक पुलिस के अधिकारी जो है लाट से जूते से जो है वो विधायक को पीटने का काम कर रहे हैं और ये सारा इशारा अकरवाई मुख्यमंत्री द्वारा की गई बड़ा व्यावक नजारा था जब इस तरह का काम नितीश कुमार जी के निर्देश पर किया जा रहा था हम जब सदन में रहते हैं तो नितीश कुमार गायब रहते हैं अभी नितीश कुमार जी के भाशन को हमने सुना नितीश कुमार जी समाजवादी के नाम पर कलंग है आज लोहिया लोहिया जी के जै खामोश हो जाएं तो सदन और सरकार आवारा हो जाता है आज क्या दिन है सुबह सुबह मल्यापन कर रहे हैं मुख्मंतरी लोहिया जी पर और वही सदन के अंदर उनकी सारी विचार धारा को तार-तार करने का काम किया है आज शहादत दिवस के रूप में लोग भगत सिंग सुगदेव राजगुरू ने जो कुर्बानी दी उसके रूप में मनाया जाता है और भगत सिंग अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते थे और जो कानून अंग्रेजों ने लागु किया था वही कानून आज के दिन नितीश कुमार जी ने लागु किया है आप समझ सकते हैं आज के दिन अब काला कानून क्यों मुख्यमंतरी बड़ा प्रवचन दे रहे थे बोध गया का कि आतंगवादी आ जाता है यह हो जाता है तो आतंगवादी आएगा कोई बम रखेगा तो क्या जा करके ओर्डर ले करके आएगा मेजिस्ट्रेट से तब जाके गिरफ्तार करेगा कारवाई करेगी पुलीस गोली मारेगी सदन के अंदर बोल रहे थे कि ने बोल रहे थे मुंबाई में जब घटना हुई कि 9-11 याद 26-11 जब घटना हुई तो क्या पुलीस के लोग वारेंट लाने गए थे कि कारवाई कर रहे थे जब इतनी बड़ी घटना हुई थी बॉम्बे में तो पुलीस खामोज बैठी थी वारेंट का इंदिजार कर रही थी किसको बेवकूव बना रही है मुख्यमंत्री पुलीस को अल्रेड़ी पावर है पुलीस को अल्रेड़ी यह पावर है यह देखिए CRPC का किताब है CRPC का सदन में ड्रेकर के जूट मोल रहे है मुख्यमंत्री CRPC 41 अगर आप लोग पढ़ेंगे तो इसमें लिखा है पुलीस वारेंट के बिना कब गिरफतार कर सकेगी यानि बिना वारेंट के भी पुलीस को गिरफतार करने की शक्ति अल्रेड़ी है यह देखिए तब कर सकती है जो पुलीस अधिकारी के उपस्थती में संग्य अपराद करता हूं बोधी मंदिर में पुलीस की डूटी रहती है अगर कोई अपरादी अगर कोई घटना बंदूक निकालेगा तो पुलीस इसको गिरफतार कर सकती इसको वारेंट की जरूत नहीं है यह मुख्यमंत्री जी किसको बेवकूव बना रहे हो आप लोग सब गवा हैं जब मुख्यमंत्री आये थे स क्वेश कर दिया गया प्ल हम तो बोलने का मोका दिजीए आप लोग सब लोगों को ने देखा कि बार बार हमने असन से मांग की कि हमको समय दिया जाए बोलने का पूरी तरीके से इस कानून में अब देखिएगा बिना वॉरेंट के तलाशी की जा सकती यानि कोई समय सीमा कुछ नहीं है जब विधायकों की विधान सभा में पिटाई हो जाएगी तो इस कानून के बाद तो घर घुष करके पिटेंगे लोगों को पत्रकारों को घर घुष करके पिटेंगे कोई वॉरेंट कोई चीज की ज़रुवत नहीं है इसमें बड़ा अजीब लिखा है कि इसमें जो है बिना वॉरेंट के अपना पूरा करवाई करेगी किसी व्यक्ति को गिरफतार कर सकता है जिसके बारे में उसका यह विश्वास है कि उसने यह अपराद किया मतला विश्वास पे कोई भी पुलिस दिखारी अगर उसको विश्वास हो जाएगा तलाशी लेगा कुछ नहीं भी बिला लेकिन उसको विश्वास हो जाए तो उसकी गिरफतारी हो सकती है यह क्या कानूने यानि पुलिस जब चाहे और इसमें क्या होगा आम डागरिकों को पकड़ा जाएगा बोलेगा चलो थाने दो थोड़ा रख आर्सीपी टैक्स दो ने तो ले जाएंगे बोलेगा मेरा जुन्म क्या है नहीं पुलिस बोलेगा कि हमको विश्वास है कि तुम कॉछम के अधिया जाए यह कानून है तो मझााग बनाए जा रहे हैं बहस करने की बात कर रहें हम तो चुनौती देते Рहें कभ से कहाँ भाएथ करना कब करना आके करो ना कियो नहीं करते हैं जब खड़े होते तो बोले नहीं दिया जाता एक एक चीज का जवाब हम लोग देंगे एक चीज का काला कानून लाया गया जिस तरह से विधाय को कॉervesाने कендure का काम किया गया पत्रकारों को मारने का काम किया गया यह पहली बार की घट्टा है क्या पत्रकारों पर हाथ उठाना इस चत्र में लग बग दो बार पत्रकारों को पीटा गया अरे अपराधियों को पकरो मंत्री जो दारू बेचवाने का काम करता है उसको आप बचा के रखे हो तो जो दुकान खोले वे काले धंदा जो शुरू किये वे उसको आप संदक्षन देंगे स्रीजन घुटालों वाले को संदक्षन देंगे बालिका अग्री वाले को संदक्षन देंगे तब क्या करी थी आपकी पुलीस तब तो आप बचा रहते हैं सत्ता संडक्षे यानि हम चुप रहे हैं यह तो अंग्रेज वाला कानून है ना जब हमने यह साबित ही कर दिया कि पुलिस के अगर सामने अगर कोई अपरात करेगा तो पुलिस गिरफतार कर सकती है लेकिन इसमें यह जोड़ा गया है कि उसको विश्वास हो जाएगा उसको अगर विश्वास हो जाएगा तो भी गिरफतारी हो सकती है चाहिए वह आप हो हम हो कोई नेता हो को पलिटिकल पार्टी का कारेकरता हो या किसी से अवैद्वा सूली कर दी हूँ यानि नितीश कुमार जी पुलीस को ससकत नहीं पुलीस को गुंडा बनाना और रंगदार बनाने का काम कर रहे इस कानून से और लोक्तल्द के मंदर में यह अनकोंचूशनल है यह गैर सन्विधानिक है अभी व्यक्ति की आजादी जो हमको सन्विधान ने दिया यह उसको थुन चीनते का काम कर रहे यह कानून कोई समय सीमा नहीं जब तक पकड़े हैं पकड़े हैं कोई कोट का काम नहीं रह जाएगा कोई मेजिस्टेट का काम नहीं रह जाएगा कैसे चलेगा यह तो यह क्या ताना शाही है कि नहीं है यह तो हिटलर शाही है ना तो आम जनता देख रही है आज तो मेरे उपर भी ज जैसे हम पोचे वह से बहुच्छार करने देगा कोई मेजिस्टेट नहीं मेरे से बात करने कोई एस पी नहीं था हुआ बात करने के लिए एक वेक्ति अगर आप लोग के पास फूटेज होगा रिकॉर्डिंग होगा कोई मेरे पास जब हम पहुचे बंगला चोड़ा जाते पहुचने के साथ ही जै बहुच्छार करना शुरू कर दिया उपर से जो आपका छपरा स्पोर्ट से उसके उपर वाले बिल्डिंग से ही पहले ही से तैदात इतने बोल्डर पत्थर थे मेरे साथ जो गाड़ी में खाड़े थे वो घायल होगे क्या करेंगे हैं सदर में बैटके मुख मंतरी जुट बोल रहा है इतना बढ़का जुटा पाटी बीजेपी को कहते हैं उससे बढ़का जुटा ही है बढ़का जुटा पाटी से बढ़का जुटा मुखे मंतरी है बिहार का किerson कर लेते कि समय इद्टीन को किि वो लना चहिए ता क्य नहीं अब जब हम नहीं हैं स्थान के अंदर जबर्तस्ती बाहार पीट करके विदायको को पुलीस बल का प्रयोग करके DMSP लाज घुसा मार करके भगा के तब आहे मुखमंत्री भशत दे खुद आते हाउस को confidence में लेते हैं तो ये काम तो किया नहीं मुखमंत्री जी कहां गे अब जो है खाली हो गया तो उनकी आतमा को संतुस्ति मिल रही है अपने नेतिक्ता को उनों बेच दिया है इसलिए आज के अशर की बाद है इतनी घटनाओं के बाद वो डिनर पर जाएंगे संस्क्रितिक कारिकरम में भाग लेंगे इससे ज़्यादा बेश सरं मुखमंत्री पूरे हिंदुस्तान भी नहीं होगा उनों ने शरं और नेतिक्ता को बेच दिया लोगतंतर के हत्ता कि लोगतंतर के मंदिर में पुलीस का पर्वेश पहली दफा हुआ है लोग तंद्र के मंदिर में पहली दफा पुलिस का परवेश्ट हुआ है पुलिस अफसरों का है घराओ अम लोग चेमबर के बाहर लोग था अंदर की भी बात करें लोग तो चेमबर ही तक नहीं से उठा उठा के पिटा गया पहले पत्रकारों से शुरू किया गया आप आप लोग लड़ाई करेंगे शंघरश करेंगे लेकिन आप लोग अपने बारे में सोचिए अब ये दिन आ गया जब लोक तंतर की मंदर मर्ही पत्रकारों और विधायकों को पीटा जा रहा है तो इस कानून के बाद सोचिए क्या होगा आपके घर में उठा करके पिटे हमारे साथ मार्पिट नहीं हम देखे हम जूठे आदमी नहीं लेकिन हमारे लोगों के साथ जो है वो मार्पिट की गई है जिस प्रकार से महिला अनिता जी वहां है घायल है प्रप्यार चला नहीं जा रहा पूर मंत्री है इनको बिहार पुलीस की महिला आ करके घसीट करके लेके गई बाल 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 ख्यूच करके गई अती पिछरा समात से अती पिछरा